अगर पुलिस वाले ही लुटेरे बन जाएंगे तो फिर लोगों को इंसाफ कैसे मिलेगा कानून का राज कैसे कायम होगा ये सवाल इसलिए क्योंकि कुछ ऐसा ही मामला इंदौर से सामने आया है जहां लूट की बारदात को किसी और ने नहीं बलकि दो पुलिस वालों ने अंजाम दिया है मामला चंदन नगर थाना इलाके का है आरोप है कि दोनों पुलिस कर्मियों ने 23 दिसंबर को इंदौर एहमदाबाद रोड पर बस के ड्राइवर से 14 लाक रुपे की लूट की बारदात को अंजाम दिया था लूट में शामिल होने वाले सिपाहियों की शिनाक्त के लिए डीसीपी ने पूरे थाने के स्टाफ को कतार बर्द खड़ा कराकर परेड कराई और पुष्टी होते ही अर्धिकारियों ने चंदनगर थाने के दोनों सिपाहियों की तत्काल वर्दी उतरवाई और ग्रफतार कर हवालात में डाल दिया फिलहाल दोनों आरोपियों के पास से लूट का कोई भी सामान बरामत नहीं हो सका है थाना से चंदनगर में यह एकटना हुई है अर्फ पंजाब ट्रेवल्स की बद जो कि अंदावाज जाती है तेही सारीक नायट मैं यह वस जा एक पार्सल रखा हुआ था था अर्फ तेहें उसेहं के लुट जाने बटे लेगिंगर ओवी धिते हुद को डिप जएा ऐसन को इस 시akoga रिभ बटाया है कुँ जबताई रिच्ति नहीं की ऐसा driving का के लिदा है और इसके बाद थान फिर उनके जब का पैसा था अंके जयन उसने फिर रपोर्ट की तब या के फिर जो की जो टेकनिकल एविडेंस थे और उनके आधार पर फिलाल इनको दोनों को जो कॉस्टिवल से योगेश्व और दीपक्डु चंदनगर पधास्ते उनको अरुपी बना दिया गया है आई पी सेक्शन 392 के केस रेस्टर किया गया है और अभी पूछताज की जा रही है पैसा कोई रेकवर नी हुआ है अभी फिलाल प्रसम देश्टिया जो टेक्निकल एविडेंस से जमिले उनके आधार पर उसको अरुपी बनाया गया है और कारवाई की जा रही है जैसा कि मैंने बताया यह चुक नरकट या गंज अनुवंडली अस्पताल में एक कार चॉलक का हंगामा देखने को मिला है दरसल कार चॉलक ने कंट्रूल खो दिया था जिसके बाद कार रेजिस्ट्रेशन काउंटर के पास पहुँच गई थी जहां खड़ा मरीज उकार की चपिट में आने से घायल हो गय इस घटना के बाद अस्पताल भरिस्ट्रेशन में अफरा दफरी मच गई और मरीज और तिमारदार इदर उदर भागने लगे अस्पताल के सुरक्षा कर्मियों ने कार को पकड़ लिया लेकिन तब तक चालक कार से उतर कर भाग गया था देशबर में विक्सित भारत संकल पियात्रा की धूम देखने को मिल रही है जगा जगा कारिक्रमों का आयोजन किया जा रहा है लोगों को सरकारी योजनाओं का लाब मिल रहा है इसी कड़ी में पश्चिमी चंपारण में भी कारिक्रम का आयूजवन किया गया विधायक नारायन प्रसाद ने बगही रतनपूर और पकनाह डुमरिया पंचायत में भी कारिक्रम का आयूजवन किया इस दोरान ग्रामिनों ने सरकारी योजनाओं का लाव उठाया और भारत को 2047 तक विक्सित बनाने के लिए सब ही ग्रामिनों को जागरुक होना पड़ेगा और भारत विश्वगुरु बनने के दिशा में आगे बढ़ रहा है तो विक्सित भारत संकल्प यात्रा की खूब धूम देखने को मिल रही है तो इसमी कड़ी में फरीदाबाद में भी कारेक्रम का आउजवित किया गया था दूतिगाओं के सक्टेर 28 में ये कारेक्रम आईउजवित किया गया था जहां लोगों ने सरकारी योजनाओं का लाब उठाया रज़वरान, पेंशन, आयुश्मान कार्ड, पेन कार्ड, राशन कार्ड, उजवला योजना से वंजित लोगों को भी कैम के जरीय सुविधाई उबलब्द गराई गई मोदी की गारंटी नाम से भी विशे सकैम का आयुशन किया गया था, जहां पर लोगों की समस्याओं का समाधान किया गया देखो यह पहली बार हुआ है कि वही सरकार आपके द्वार, यह अधिकारी जो जिनके पास लोगों को जाना पड़ता था, चक्कर काटने पड़ते हैं, वो आज वो सारे अधिकारी, सारे डिपार्टमेंट के अधिकारी यहां पर आयुए हैं, और आप देख रहे हैं कि य हर्याना में नर्सिंग ऑफिसर्स का हंगामा देखने को मिल रहा है, नर्सिंग ऑफिसर्स ने हर्याना सरकार के खिलाफ मोचा खूल दिया है, हर्याना के पीज़ी अई में नर्सिंग ऑफिसर्स ने मांगों को लेकर दो घंटे की सांकेतिक हर्ताल की, रोह तक पीज़ी आई एम्स के नर्सिंग ऑफिसर्स विजय पार्क में गठा हुए, और सुबह दस बज़े सो लेकर बार्व बज़े तक हर्ताल की, इस दौरान उ नर्सिंग ऑफिसर्स सालों से रिस्क अलाउंस 7200 रुपए और C कैटेगरी से B कैटेगरी का दर्जा देने की मांग कर रहे हैं, आपको बता दें कि लगातार नर्सिंग ऑफिसर्स का प्रदर्शन देखने को मिल रहा है, इससे पहले आपको बता दी कि काला बिला लगा कर नर्सिंग उफिसर्स काम करते होए नजर आये थे विरोध जता रहे थे लेकिन उसके बावजूद जब सरकार ने उनकी मागों पर ध्यार नहीं दिया तो अब दो गंटे की सांकेतिक हर्ताल पर नर्सिंग उपिसर्स उतर आये हैं, दो घंटे हर्थाल पर रहे हैं और आगे ये चेतावने दी है कि अगर अभी भी सरकार नहीं चेती उनकी मांगों को नहीं माना गया तो फिर बड़ा आंदुलोन करने के तैयारे भी नर्सिंग ओफिसर्स करते हुए नज़रा रहे हैं हमने सरकार को और पीजाई परसाशन को पहले अउग्यत करा दिया था कि हमारी दो डिमांडे हैं दो सरकार से काफी सालों से लंबित पड़ी हैं जिसमें नर्सिंग अलाउंस एजबर सेंटर और गुरूप प्लासिफिकेशन लेकिन सरकार और पीजाई परसाशन दोनों के समान किया था उसके लिए आज सब इकठा हुएं लेकिन उसके बावजूद भी सरकार ने कोई रिस्पोंस नहीं दिया इसलिए आज हमें यांफिर इकठा होना पड़ा और अगर आज भी सरकार ने हमारी मांगे नहीं मानी तो आगे के लिए हम और भी तेज अपना प्रदर प्रदाबाद के लोग सालों से कुडागर बनाने का विरौत कर रहे हैं आपको बता दें कि पुसले पांच महिने से इतना ही नहीं उस्ताने लोग और पुलिस भी आमने सामने नजर आई जानकारी के बाद मौके पर पहुँचे मुझे स्वर एसीपी सुधेर तनीज़ार लोगों को समझाते हुए नजर आए लोगों ने पैसला किया कि वे नगर निगम कमिशनर और फरीदाबाद डीसे से मुलाकार करेंगे जिसके बाद कोई फैसला लिया जाएगा इदर नगर निगम के लोग खड़े हुए और वारी पुलिस भी खड़े इदर पब्लिक वाले भी खड़े हुए इनकी अपस में यह था कि वो कह रहे थे हम काम नहीं होने जाएंगे और नगर निगम वाले और सरकार के जो आदेश होते हमने तो सर्दार सरकार के साथ ही हो उसके बाद पिर इसकरें के हमारे साथ करेंगे इनके साथ करेंगे आगे जो भी निर्ण वोगा इनके अगुणर प्लिस देखा गए कि आज पुलिस्य के गारे की जा और अब है lifts में दो हमारा काम है दोनों पुपसे शांती बढ़ाने रखना है कि इनको बीपबिक को भी साथ लेके चलते हैं इनके आज भी हम साथ लेके चलें दोनों जो शांती बुरुपकर हमने करवाया काम रुकवाया है और इनकी रजामंदी से अफसरों से कल बातचीत हो जाए इस विश्वाइब अब लोग भी एस सारे यह लोग है पानीपट से हरान करने वाली खबर है एक पिता ने अपनी बेटी को एक के बाद एक पांच गोलिया मारी जिससे लड़की की मौथ हो गई है तो पानीपट के समालखा खंड के गाउं पट्टी कलियान से ये मामला सामने आया है बतादें कि आरोपी पिता ने बेटी पर एक के बाद एक पांच गोलियां बरसाई थी इस घड़ना के बाद इलाके में हडगंप मच गया जानकारी के मुताबिक पिता अपनी बेटी के बढ़ाई और घरेलू काम ना करने की बज़े से नाराज था दोपहर को पिता शराब के नश्य में घर पहुंचा और बेटी पर गोलियां बरसा दी मामले की जानकारी मिलने पर बहुंची पुलिस ने मृतक लड़की के शव और सब को कब्जे में लेकर पोस्ट माटम के लिए बेज़ विया है और कानूनी कारवाई में जुट गई है अपनी बेटी को इतना ब्यार करता था श्याद हम भी ने अपने बच्चों के ब्यार ने करता कोई पड़ाई गाओ निधा लड़की ने पड़ाई है ने बल्बुत्य लो छोड़ी थी मैटर के बाद अंकर को चिंग काचिंग पड़ रही थी थी थोड़ी बहु जो भी ल लिए उन्होंने अपने दर्खास पेश करी जो उसमें कहा कि बाप बेटी का दोनों का जगड़ा हो गया था जिसकी वजह से कई गोड़िया उसके बाप ने अपनी बेटी को मार दी है क्या क्यों फरिदावाद में पुलिस को बड़ी काम्यावी मिली है पुलिस ने टी संचाल की हड्या क्यों थी जानकारी के मताबिक आरोपी रोहित चायवाले के स्टॉल पर आता रहता था और उसके बारे में सारी जानकारी रोहित के पास थी आरोपी को लगता था कि चायवाले के पास बहुत पैसे होंगे लहाजा उसने हड्या की साजिस रची और चायवा प्राइम नाम के विक्ति की हत्या कर देगी थी अग्यात हमला वरा मुदारा धारदार थेयार से हमला करके उसी संबत में फायर नमबर में 105 थाना परदा के लिए दर्च की गई तो जांच थी उसकी कमिशनर साहब के दौरा श्री राकेशारे साहब के दौरा प्राइम प्रच कर रहा था उसे गरिफता रिखतार रता झाए अचे कर दकनी चुटायोंगोरा उसके उसके प्ला के अदरू का रहा था अधिर हो जारा को जाने लिए अग्याका रृत को सुटे एक नियत के ओने अधिender हो सुटे उसके नीएद करांब होने चारं उसका जो गल्ला था मृतक की दुकान का उसे इसने पैसे चिराने चाहिए जब वो इस चोरी को कर रहा था मृतक की आंख कुल जाने के कारण उसने उसका जब विरोध किया तो पास ही में पड़ी एक कुलहाडी उठा करके बुलिटिन में बाद पश्चमी चंपारण की भी कर लेते हैं जहां पहलवान अपने दाउंपेंस दिखाते हुए नजर आ रहे हैं दरसल पश्चमी चंपारण चुले के लॉरिया प्रिखंड के मलाही टोला चोग के पास दंगल का आयूजिन किया गया है बुलिटिन के आखर में बाद यमना नगर की जहां फ्री हल्थ चेकप कैम्प का आयूजिन किया था आपको बता दें कि ये हल्थ चेकप कैम्प मदर मेरी च्वेरिटी हूम संस्था ने आयूजित किया था कारिकरम का आयूजन संस्था की संस्था पक खुश्वी और ड्राइरेक्टर विकरम चौहान के अद्यक्षता में किया गया कैम्प में आये मरीजों के स्वास्त की जाच डॉक्टर ज्रेक गुलाटी ने की वहीं महिला मरीजों का चेकप महिला रोग विशे सग्या डॉक्टर स्वरीता गुलाटी ने किया कैम्प में जरूरतमंद मरीजों में मुफ्त दवाईयां भी बांटी गई करीब 150 मरीज़ों का चक अप इस मेडिकल कैम्प में किया गया है आपके खबरों में फिलहाल के इतना ही अपना बहुत बहुत ख्याल रखे देश और दुनिया की तमाम एहम खबरों के लिए देखते रहिए एबी स्टार नियूज